गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक हिंदी सुरभि का पाठ तीन पढ़ेंगे। So students open your lesson number three चिड़ा चिड़िया। क्या नाम है हमारी स्टोरी का? चिड़ा चिड़िया। आइए पहले मैं आपको बता देती हूँ इस पाठ में हम क्या क्या पढ़ेंगे। बच्चों, क्या आप जानते हो कि जो हम अनाज, दालें, फल और सब्ज़ियाँ खाते हैं, वो सब कहाँ से आता है? हाँ वो सब खेतों में उगाया जाता है और खेतों से ही हमारे घर तक पहुँचता है। पर खेतों से हमारे घर तक पहुँचने के लिए उसे कई पड़ावों का, पड़ावों से गुजरना पड़ता है और इस पाठ में हमें यही बताया गया है। साथ ही इस पाठ में हमें यह भी बताया गया है कि किसान कितनी मेहनत से खेतों में अनाज उगाते हैं और हम तक पहुंचाते हैं और हमें उस अनाज को वेस्ट नहीं करना चाहिए, व्यर्थ नहीं करना चाहिए। आइए हम पढ़ते हैं इस पाठ को। किसान अपनी पत्नी के साथ पेड़ की छाया में खाना खा रहा था। पास ही दरी पर उनका बच्चा लेटा हुआ था। तभी एक चींटी ने बच्चे को काट लिया और बच्चा रोने लगा। एक दिन एक किसान अपनी पत्नी के साथ पेड़ के नीचे बैठा हुआ था और साथ ही उनका बच्चा भी लेटा हुआ था। तभी एक चींटी ने उनके बच्चे को काट लिया और बच्चा रोने लग गया। उसे चुप कराने के लिए किसान की पत्नी ने उसके मुँह में रोटी का टुकड़ा डाल दिया। जब किसान ने यह देखा तो बच्चे के मुँह से रोटी का टुकड़ा निकालकर फेंक दिया और पत्नी को समझाया। किसान ने जब देखा भी उसकी पत्नी ने रोटी का टुकड़ा छोटे से बच्चे के मुँह में डाल दिया है तो किसान ने रोटी का टुकड़ा बच्चे के मुँह से निकालकर फेंक दिया, क्योंकि बच्चा छोटा था, वह रोटी चबा नहीं सकता था, इसलिए उसने रोटी का टुकड़ा निकालकर फेंक दिया। किसान, अरे अकल की खोटी, क्यों इसे खिलाई रोटी? बिना दांत के कैसे यह खाएगा रोटी? दांत बिना भला कैसे चबाएगा यह रोटी? इसे घर ले जा, ले जाकर दूध पिला या दाल चावल मिलाकर खिचड़ी बना। किसान कहता है अपनी पत्नी को, अरे अकल की खोटी, अकल की खोटी का क्या अर्थ है? अकल की खोटी का अर्थ है कम अकल वाली। अरे अकल की खोटी, इसे रोटी क्यों खिलाई है तूने? इसके दांत नहीं हैं, ये कैसे खाएगा रोटी? रोटी को चबाएगा कैसे? इसको घर ले जा और ले जाकर दूध पिला और दाल चावल की खिचड़ी बनाकर खिला।
उसी पेड़ पर एक घोंसले में चिड़ा चिड़ी अपने बच्चों के साथ बैठे थे। चिड़ा उड़कर नीचे आया और फेंका हुआ रोटी का टुकड़ा चोंच में दबाकर अपने बच्चों के खाने के लिए ले गया। चिड़िया ने किसान की बात सुन ली थी और उसने सोचा, रोटी का टुकड़ा तो मेरे बच्चे के गले में फंस जाएगा। वह बोली, अकल है तेरी बिल्कुल खोटी, मैं ना खिलाऊं अपने बच्चे को रोटी। चिड़िया कहती है चिड़े को, तेरी तो अकल बिल्कुल खोटी है, बिल्कुल कम अकल वाला है, मैं अपने बच्चे को रोटी नहीं खिलाऊँगी, अगर उसके गले में फंस गई तो। चिड़ा चिड़ा कहता है, ओ मेरी भोरी चिड़ैया, अनजान, क्या होती है खिचड़ी, पहले यह जान। पहले लाओ चावल, फिर लाओ दाल, दोनों को पकाकर नमक डाल। जब पके चावल, जब पके दाल, फिर सजाओ खिचड़ी से अपना थाल। चिड़ा चिड़िया को खिचड़ी के बारे में बताता है, अरे मेरी भोली सी चिड़िया, तू अनजान है, तुझे कुछ भी नहीं पता। चिड़ैया का क्या अर्थ है? चिड़िया। अनजान मतलब जिसको कुछ भी पता ना हो। क्या होती है खिचड़ी? खिचड़ी क्या होती है तुझे पता है? पहले ये जान, पहले चावल लाओ, फिर दाल लाओ, फिर दोनों को पकाओ, नमक डालो। जब चावल और खिचड़ी दोनों पक जाते हैं तो खिचड़ी बनती है। चिड़िया, कैसे आए चावल, कहाँ से लाऊं दाल, कैसे पकाऊं खिचड़ी जो खाएँ मेरे लाल। चिड़िया कहती है चिड़े से, मैं चावल कहाँ से लाऊं और दाल कहाँ से लाऊं, उसके बिना खिचड़ी कैसे बनाऊं जो मेरे बच्चे खाएँ। चिड़ा था बहुत चतुर, चिड़ा बहुत चालाक था। चतुर मीन्स चालाक। चिड़ा कहता है, बादल आकर बरसेंगे, पानी सब में भर देंगे, पेड़ नहाएँगे पानी में, मछली उछले तालों में, मेंढक टरटर शोर करे, कोयल कूकू टेर करे। उस पानी में जाकर हम करें धान का रोपण, धीरे धीरे धान बढ़ेगा, सोने का रंग खूब चढ़ेगा, तब उसको काटेंगे हम छोटे छोटे गाँव के जन। चिड़ा चिड़िया को बताता है, जब बादल आकर बरसेंगे, जब बारिश आएगी और सब जगह खेतों में पानी ही पानी हो जाएगा, पेड़ पानी में नहाएँगे और मछली तालाबों में उछल कूद करेगी, मेंढक टरटर का शोर करेंगे और कोयल कू कू करेगी।
उस पानी में जाकर हम करें धान का रोपण। तब हम धान की रोपाई करेंगे मतलब हम धान को बीजेंगे। धीरे धीरे धान बढ़ेगा, सोने सा रंग खूब चढ़ेगा मतलब उसका रंग गोल्डन कलर का सोने जैसा हो जाएगा जब वो पक जाने, पक जाती है। जब फ़सल पक जाती है तो उसका रंग गोल्डन सा हो जाता है। तब उसको काटेंगे हम, तब उसकी हम कटाई करेंगे छोटे बड़े गाँव के जन। चिड़े ने रुककर देखा कि चिड़िया उसकी बात बहुत ध्यान से सुन रही है या नहीं, और फिर बोला, चिड़ा, जब सूरज कुछ गरमाएगा, तब धान खड़ा सूख जाएगा। चिड़ा उसको समझा रहा है, जब सूरज की गर्मी बढ़ जाएगी, तब धान की जो फ़सल है वो बिल्कुल सूख जाएगी। ओखल में डालकर हम कूटेंगे उसे धम धम धम, और हम उसको ओखली में डालकर कूटेंगे। भूसा फिर जब उतरेगा और उसके ऊपर का जो भूसा होता है, छिलका होता है, वो उतर जाएगा, उसमें से चावल निकलेगा। ऐसे चावल आएगा, समय बहुत लग जाएगा। इस तरह से हमें चावल की फ़सल मिलती है, पर इसमें बहुत समय लग जाएगा। अपने चिड़े की बुद्धि पर चिड़िया बहुत खुश हुई। चिड़िया बहुत खुश होती है, भाई चिड़ा बहुत बुद्धिमान है। फिर उसने पूछा, एक बात बता, अब दाल का भी कुछ दे पता? चिड़िया अब उसे कहती है, भाई आपने इतना कुछ तो बता दिया, अब दाल के बारे में भी बता दो, भाई दाल कैसे मिलती है? फिर चिड़ा बोलता है, जंगल में मैं जाऊँगा, वहाँ से लकड़ी लाऊँगा, एक बढ़ई बुलवाऊँगा, उससे हल बनवाऊँगा। चिड़ा कहता है, इसके लिए तो सबसे पहले मैं जंगल में जाऊँगा और वहाँ से लकड़ियाँ इकट्ठी करके लाऊँगा और फिर एक बढ़ई को बुलवाऊँगा। बढ़ई कौन होता है? लकड़ियों का काम करने वाला। और उससे हल बनवाऊँगा, बढ़ई के दाम चुकाऊँगा, मतलब बढ़ई को उसके पैसे दूँगा, हल को बैल में जोतूँगा, तब तुम दोनों, हम तुम दोनों मिलकर चलाएँगे हल धरती पर। उस हल को हम दोनों मिलकर खेतों में चलाएँगे। दाल का दाना जमाएँगे और दाल का बीज धरती में बोएँगे, अपना पसीना बहाएँगे। पसीना बहाने का क्या अर्थ है? बहुत मेहनत करेंगे। फिर बादल जल बरसाएगा, सूरज धूप दिखाएगा। मतलब क्या अर्थ है इसका? फिर बादल जल बरसाएगा मतलब जब बारिश आएगी और सूरज अपनी धूप दिखाएगा, मतलब बहुत गर्मी पड़ेगी। निकल पड़ेंगे कुछ दिन में दो पत्तों के दाने। फिर हरे पत्ते लहराएँगे, फूल सजीले आएँगे, उस पर फूल निकल आएँगे। सजीले मतलब सुंदर, सजे हुए। उस पर फूल निकल आएँगे और फूलों के भीतर से, फूलों के अंदर से फूटेंगी कलियाँ जैसे। उसके अंदर से फलियाँ फूटेंगी। उन फलियों को तोड़ूँगा। फलियाँ क्या होती हैं? फलियाँ जैसे मटर देखे होंगे आपने, मटर की फलियाँ होती हैं, उसके अंदर से मटर निकलते हैं। ऐसे ही दाल की भी फलियाँ होती हैं, उन्हीं फलियों के अंदर से ही दाल निकलती है। उन फलियों को तोड़ूँगा, दाल के दाने बटोरूँगा। उन फलियों को तोड़कर मैं दाल के दाने निकालूँगा। बटोरूँगा मतलब इकट्ठा करूँगा। डालियाँ जब भर जाएँगी, ऐसे दाल आएगी। चिड़िया ने कहा, यह तो बहुत दिनों का काम है। चिड़िया की बात सुन चिड़ा हंसकर कहने लगा। चिड़ा, जो चाहती है बच्चों को खिचड़ी खिलाना तो पड़ेगा चावल और दाल उगाना। चिड़ा कहता है, अगर तू बच्चों को खिचड़ी खिलाना चाहती है तो चावल और दाल उगाना पड़ा है, पड़ेगा। इसीलिए तो कहता हूँ, पागल भूल जा बातें पिछली। बच्चों को खिला रोटी दाना, उसके बाद कुछ कीड़े पकड़ लाना, प्रेम प्यार से उन्हें खिलाना, पहलवान सा उन्हें बनाना। यह सुनकर चिड़िया अपनी चोंच से बच्चों को रोटी तोड़ तोड़ कर खिलाने लगी। चिड़ा कहता है, अगर तू बच, बच्चों को खिचड़ी खिलाना चाहती है तो चावल और दाल उगाना पड़ेगा, इसलिए मैं कहता हूँ पगली तू भूल जा ये सब और बच्चों को रोटी खिला। उसके बाद में कुछ कीड़े मकोड़े पकड़ के ले आना और प्यार से उन्हें खिलाना और पहलवान सा बनाना। यह सुनकर चिड़िया अपने बच्चों को रोटी का टुकड़ा तोड़ तोड़ कर खिलाने लग जाती है। Okay students, understand? I hope you like the story and enjoy it. आओ अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जानते हैं। अकल की कोट खोटी। अकल की खोटी का क्या अर्थ है? कम अक्ल वाली। जन, लोग। सजीले मीन्स सुंदर या सजे हुए। चिरैया, चिरैया का अर्थ है चिड़िया। पसीना बहाना, मेहनत करना। बटोरना, इकट्ठा करना। इन शब्द अर्थ को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे। Now come to our next page, page number 22। सबसे पहले हम श्रुतलेख पढ़ेंगे।
पत्नी, घोंसला, चिरैया, बुद्धि, बुलवाऊँगा, बटोरूँगा, प्रेम। लास्ट वन is पहलवान। इन सभी कठिन शब्दों को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे। नेक्स्ट है मौखिक प्रश्न। किसान और उसकी पत्नी क्या कर रहे थे? किसान और उसकी पत्नी खाना खा रहे थे। खिचड़ी कैसे बनती है? खिचड़ी दाल और चावल से बनती है। चिड़ा अपने बच्चों के लिए क्या लाया? चिड़ा अपने बच्चों के लिए रोटी का टुकड़ा लेकर आया। कौन बुद्धिमान था? चिड़ा बुद्धिमान था या चिड़िया बुद्धिमान थी? चिड़ा बुद्धिमान था। नेक्स्ट वन is सही गलत। सही उत्तर पर ठीक का निशान लगाइए। दाल किसके अंदर होती है? फूल के अंदर या फली के अंदर? किसके अंदर होती है दाल? फली के अंदर। टिक करेंगे हम इस पे। चावल कहाँ से आता है? धान से या गेहूँ से? धान से। Tick the correct option. Yes. Next one is पाठ बोध। क्वेश्चन वन, उचित शब्द चुनकर वाक्य को पूरा करें। क, किसान डैश में अनाज उगाता है। किसान खेत में अनाज उगाता है। चिड़िया अपने बच्चे को डैश खिलाती है। चिड़िया अपने बच्चे को दाना खिलाती है। बढ़ई लकड़ी से डैश बनाता है। क्या बनाता है बढ़ई लकड़ी से? हल। बढ़ई लकड़ी से हल बनाता है। दाल चावल मिलाकर डैश बनाई जाती है। दाल और चावल मिलाकर खिचड़ी बनाई जाती है। ओखली में डैश कूटा जाता है। ओखली में धान कूटा जाता है। Okay students, now come to our next page, page number twenty three, question number three, पहले क्या होगा फिर क्या होगा।
इसमें दाल कैसे पैदा होती है उसके बारे में बताया हुआ है। आपने उसको क्रमबद्ध तरीके से लिखना है। नंबर वन पे खेत जोतेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं? खेत जोतते हैं। नंबर टू पर आएगा, दाल का दाना बोएँगे, मतलब दाल का बीज बोएँगे धरती में। नंबर थ्री पे आएगा, फिर उसमें फूल खिलेंगे, उसके बाद फलियाँ फूटेंगी। पाँच नंबर पे आएगा, उसकी फलियों को हम तोड़ेंगे और फिर उसमें से दाल को निकालेंगे, फिर दाल निकलेगी। नेक्स्ट है, आइए विचार करें, बताइए किसकी आदत सही है और किसकी गलत। क, सनी अपनी प्लेट पूरी भर लेता है, फिर थोड़ा सा खाकर झूठा छोड़ देता है। क्या ये उसकी यह आदत सही है या गलत है? बताइए। सनी की यह आदत गलत आदत है, क्योंकि हमें प्लेट भरकर खाना नहीं लेना चाहिए, जितनी हमें ज़रूरत हो उसी के अनुसार खाना लेना चाहिए और खाने को हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये आदत गलत आदत है। नेक्स्ट है, शुभी लंच बॉक्स में बची रोटी किसी जानवर को खिला देती है। उसकी यह आदत अच्छी है या गलत? ये आदत अच्छी आदत है। शुभी की जो रोटी कभी कभार बच जाती है लंच बॉक्स में, उसे वह किसी जानवर को खिला देता है, खिला देती है, ना कि फेंकने से। यह अच्छा है कि हम उसे किसी को खिला दें। यह आदत अच्छी आदत है। नेक्स्ट है, मनु खाना अच्छी तरह चबाकर खाता है। खाते समय वह इस बात का ध्यान रखता है कि खाना नीचे नहीं गिरे। यह आदत अच्छी आदत है। हमें अपना खाना चबाकर खाना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए भी वो नीचे ना गिरे। जिस दिन रिया की पसंद का खाना नहीं बनता, वह अपना खाना कूड़ेदान में डाल देती है। क्या ये आदत अच्छी है? बिल्कुल नहीं, ये आदत बहुत बुरी है। जिस दिन हमारी पसंद का खाना नहीं बनता, क्या उस दिन हमें अपना खाना कूड़ेदान में फेंक देना चाहिए? बिल्कुल नहीं, यह बहुत गंदी आदत है। हमें अपना खाना व्यर्थ नहीं करना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए। Open your next page, page number twenty four, hots. Payal की माँ ने पायल के दादाजी और उसके लिए, उसके एक साल के भाई के लिए खिचड़ी बनाई। उन्होंने अपने और पायल के लिए रोटी, दाल, रायता और सलाद बनाया। बताइए क्यों?
यह इसलिए क्योंकि उसके दादाजी और उसके एक साल के भाई के दांत नहीं थे तो वो रोटी, दाल ये सब नहीं खा सकते, इसलिए उनके लिए खिचड़ी बनाई है। और अपने और पायल के लिए रोटी, दाल, रायता और सलाद बनाया। नेक्स्ट वन, पढ़िए, समझिए और लिखिए। इसमें पुल्लिंग दिए गए हैं और हमें स्त्रीलिंग में उन्हें करना है। जैसे चिड़िया, चिड़ा, चिड़िया। चिड़ा पुल्लिंग शब्द है और चिड़िया स्त्रीलिंग है। नेक्स्ट वन is बूढ़ा, बुढ़िया, गुड्डा, गुड़िया, शेर, शेरनी, मोर, मोरनी, ऊँट, ऊँटनी। नेक्स्ट वन is बताइए इन चित्रों में क्या हो रहा है। जो शब्द किसी काम के करने या होने के बारे में बताते हैं उन्हें हम क्रिया कहते हैं और ये सब क्रिया शब्द हैं। चिड़िया डैश रही है। चिड़िया क्या क्रिया कर रही है इसमें? उड़ रही है। किसान खाना खा रहा है। बच्चा हंस रहा है। सरला लिख रही है। Okay students, now come to our next page, page number twenty five, question number three. नीचे दिए गए वाक्यों में प्राणी या वस्तु के नामों पर घेरा लगाइए, मतलब नाम वाले शब्दों पर। मैंने खिचड़ी खाई, खिचड़ी। हम धान काटेंगे, धान। मेंढक टर टर शोर करता है, मेंढक। हरे पत्ते लहराएँगे, पत्ते। प्राणी या वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं और ये शब्द जिन्हें हमने गोल घेरा लगाया है ये संज्ञा शब्द कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्रियाकलाप, बातों बातों में। बहुत छोटे बच्चे जिनके दांत ना निकले हों वे क्या क्या खा सकते हैं? कक्षा में अपने साथियों को बताइए या घर पर अपने मित्रों को या अपने माता पिता को बताइए। बहुत छोटे बच्चे जिनके दांत ना हो वह रोटी नहीं खा सकते, वह हल्का फुल्का ही खा सकते हैं, जैसे वह खिचड़ी खा सकते हैं, दलिया खा सकते हैं, फलों में वह केला खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आपके घर में भी छोटे बच्चे होंगे, छोटे भाई बहन होंगे, तो आप सब जानते होंगे उनको क्या क्या खिलाना है।
Now next one is चित्रों को देखकर कहानी को पूरी कीजिए। यहाँ कुछ चित्र दिए हुए हैं, इन्हें देखकर हमें ये कहानी को पूरा करना है। एक था चिड़ा, एक थी चिड़िया। चिड़ा डैश लाया। क्या है इस पिक्चर में देखिए, चावल। चिड़ा चावल लाया, चिड़िया दाल लाई। चिड़े ने डैश जलाई। इस चित्र में देखिए, चिड़े ने आग जलाई। दोनों ने मिलकर खिचड़ी बनाई। दाल और चावल से मिलकर क्या बनता है? खिचड़ी। चिड़ा नहाने गया, चिड़िया सारी खिचड़ी खाकर उड़ गई। जैसे कि इस चित्र में दिखाया है, चिड़िया सारी खिचड़ी खाकर उड़ गई। ओके स्टूडेंट्स, now कुछ करने के लिए विभिन्न प्रकार की चिड़ियों के चित्र अपनी स्क्रैप बुक में चिपकाइए। चित्रों के नीचे सुंदर अक्षरों में उनके नाम भी लिखिए। Okay students, I hope you understand this lesson very well. Okay, goodbye students.